अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो। कहते हैं सोते हुए को जगाया जा सकता है, लेकिन जो सोने का नाटक कर रहा हो उसे आप नहीं जगा सकते। ये जो तब्लीगी जमात का पूरा केस हुआ है, इसमें अभी भी कुछ लोग सो रहे हैं या यूँ कहें कि सोने का नाटक कर रहे हैं। अब हमारी ही दो ऐसे हैं ताल्लुकाती जो जमात से ताल्लुक़ रखती हैं और वो अब तक सो रही हैं। उनके मुताबिक अभी कोई कोरोना केस वहाँ पे नहीं हुआ है, कोई पॉजिटिव केस नहीं पाया गया तब्लीगी जमात में, और ये सब अफवाह उड़ाई जा रही है कि झूठ बोल रहे हैं मीडिया चैनल्स और इस तरह की इस, वो चीज़ें मुझे लगातार भेज रही थी। अब उनसे कोई ये पूछे, मैंने ही उनसे खैर काफ़ी उनसे मुझे जो ज्ञान देने आई थी वो मैंने ही उनका ज्ञान उनको वापस दे दिया। वो मैंने उनको काफ़ी सवाल इस तरह के कर दिए जिनसे उनको शायद ही अगर थोड़ा सा भी उनको जहन होगा तो इस चीज़ को वो समझ गई होंगी कि हाँ वो कितनी भटकी हुई हैं, कि ये अब झूठ क्यों परोसा जा रहा है, जगह जगह ये वीडियो उल्टी सीधी वायरल की जा रही हैं, अजीब अजीब मैसेजेस वायरल किए जा रहे हैं और बहुत कुछ ऐसा किया जा रहा है जो और ज़्यादा लोगों को बहकाने वाली चीज़ें हो रही हैं। देखिए, जब लॉकडाउन हुआ पूरे देश ने उसका पालन करने के लिए अपनी अपनी तरफ से सब ने कोशिश की, सब अपने अपने जहाँ पर थे वो वहीं ठहर गए। और ऐसे बहुत सारे मैंने लोग देखे जो बहुत परेशान हाल थे, लेकिन वो फिर भी उन्होंने कहा नहीं हम पालन करेंगे, हम अपनी अपनी जगह पे जहाँ पर हैं हम ठहरेंगे। मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कि ऐसी ऐसी जगह पे फंस गए हैं कि उनको वहाँ से उस दिन निकलना था लेकिन वो नहीं आ पाए। तो ऐसे ही हमारे कज़िन वगैरह सब लोग अपनी जगह पे सब लोग रुक गए। तो इस देश में सब लोगों ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, मगर इन चंद हज़ार लोगों की गलती का खामियाजा लाखों करोड़ों लोगों को भुगतना पड़ता है हमेशा। और ये चंद हज़ार ही होते हैं और ये एंटी सोशल एलिमेंट होते हैं। अब इनको एंटी सोशल एलिमेंट नाम दीजिए क्योंकि ये माशरे के सबसे बड़े दुश्मन हैं ये चंद हज़ार लोग, क्योंकि इनकी वजह से बाकी सारे लोग भी बदनाम होते हैं, सब लोग बुरा भला भी कहते हैं, और इनको जब समझाओ तो उल्टा ये हमें ही ज्ञान देने लगते हैं, हमारे पास ही उल्टी सीधी चीज़ें वायरल करके भेजने लगते हैं, जो उल्टी सीधी चीज़ें सब जगह जा रही हैं। अब ये देखिए कि यूपी के बिजनौर में इंडोनेशिया के आठ तबलीगी जमात के लोगों को छिपा रखा था, पुलिस लेने गई तो वहाँ पे भी इस तरह से पत्थरबाजी और ये सब शुरू किया उन लोगों ने। एमपी इंदौर में और बिहार के मधुबनी में और ऐसी कई जगहों से सामने आए हैं केसेस के मेडिकल टीम पर, पुलिस प्रशासन पर इन लोगों ने पत्थरबाजी की, बदतमीज़ी की। तो ये क्या कर रहे हैं? क्या इनमें इंसानियत नहीं है, शर्म नहीं है, कोई लिहाज नहीं है, हया नहीं है? ये क्या कर रहे हैं? इनके खुद के घर से तो कोई डॉक्टर नहीं होता, तो इन्हें इस चीज़ की तकलीफ़ नहीं है कि क्या कर रहे हैं, ये डॉक्टर्स के ऊपर पथराव कर रहे हैं, उनके ऊपर थूक रहे हैं, ये ये सब कर रहे हैं। ये अगर चलिए मान लिया गलती हो गई, बहुत मान लिया कि गलती हो गई, तो तुम ये गलती, ये जो हरकतें हो रही हैं, इससे लग रहा है कि ये गलती हुई है? ये तो ऐसा लग रहा है कि जानबूझ के किया गया है। अब देखिए, इंसान की सबसे बड़ी जो दुख उसका तकलीफ़ होता है ना, वो उसका यही होता है कि कभी भी इंसान को अपनी गलती ही नहीं मिलती। उसको दुनिया की सारी चीज़ें मिल जाएंगी, उसको अपनी गलती नहीं मिलेगी। और वही हम देख रहे हैं कि वो अपनी गलती नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, वो उस चीज़ को मान नहीं रहे हैं कि हाँ लापरवाही हुई, और उसके बावजूद ये सब चीज़ें कि छिपा लेना। अब छिपाने में और फंस जाने में मैंने जैसे बताया कि फ़र्क होता है। जो जहाँ था वो अपनी अपनी परेशानी से वहीं फंस गया, लेकिन यहाँ तो जानबूझ के छिपाया जा रहा है, पत्थरबाजी की जा रही है।
मेरा कज़िन, मेरे खाला अम्मी का लड़का, वो मेडिकल स्टाफ में है। डॉक्टर्स के अलावा भी मेडिकल स्टाफ में पूरी टीम होती है और वो उसी में है। और कोरोना वार्ड में ही उसकी ड्यूटी है और वो वहाँ देखता है और आज ही वो बता रहा था उससे जब बात हुई कि बारह नए इस तरह के केसेस और आए हैं जो सस्पेक्टेड हैं। तो अब इस तरह से चीज़ें बढ़ रही हैं। वो उनकी माँ इतना परेशान, हमारी खाला अम्मी, हमारे घर में सब लोग, हम लोग भी परेशान होते हैं कि हाँ हम तो यहाँ घरों में बैठे हैं सब लोग अपने अपने, लेकिन जो डॉक्टर्स हैं, जो मेडिकल टीम है, जो पुलिस प्रशासन है, वो लोग तो फील्ड में उतर के काम कर रहे हैं, वो लोग तो इतने पास होते हैं उन मरीज़ों के, तो उनके दिल से पूछिए, उनके घर वालों से पूछिए क्या बीतती है उन पर। और ये इस तरह से बदतमीज़ी हो रही है, इंसानियत मर गई है क्या इनके अंदर की? मेरे कोई सवाल है, मैंने बोला था कि मैं जब तब्लीगी जमात पे बात की थी लास्ट वीडियो में कि अगर यहाँ पे कोई मुंह खोले, कोई बात करे तो बड़े तमीज़ से और इस चीज़ को सोच समझ के करे, क्योंकि गुस्सा बहुत है और उल्टा जवाब मैं देना नहीं चाहती हूँ। मैं बहुत कंट्रोल करती हूँ इस चीज़ पे कि जितना हो सके मैं बहुत तमीज़ से, संयम से रहूँ, क्योंकि मेरे घर में यही तमीज़ सिखाया गया है कि आप तमीज़ से रहें, जितना हो सके आप संयम बरतें, सब्र और तहम्मुल से काम लें। ये नहीं कि किसी ने भी कुछ कह दिया और चीखने चिल्लाने लगें या बदतमीज़ी पे उतर आएँ और उल्टे सीधे तरह से जवाब निकलने लगे। अब मैं उनसे क्या बहस करूं जिनको कमेंट तक लिखना नहीं आते, क्या उनसे मुँह लगा जाए, क्या उनसे बोला जाए कि भाई तुम गलत कर रहे हो, अपने आसपास भी अगर कोई छिपा है तो उस तरह से बताओ, प्रशासन की मदद करो, ये बीमारी को समझो कि इस तरह से छिपाने से या किसी पे पथराव करने से काम नहीं चलेगा। और हम जैसे ना जाने और पूरे देश में जितने भी लोग हैं जिनकी फैमिली से मेडिकल डिपार्टमेंट में हैं, जिनकी फैमिली से पुलिस प्रशासन में हैं, जिनकी फैमिली से इस वक्त फील्ड में उतर के लोग काम कर रहे हैं, उनके ऊपर कितनी बीत रही होगी, क्योंकि वो लोग हैं घर में लेकिन उनके मेंबर्स, फैमिली मेंबर्स बाहर हैं, ड्यूटी कर रहे हैं, अपना अपना फ़र्ज़ निभा रहे हैं और आप उनके साथ इस तरह की हिमाकत कर रहे हैं। शर्म आ रही है मुझे ऐसे लोगों पर, क्या किस तरह से क्या कहें अब इनके बारे में। सारी इंसानियत इनके अंदर ख़त्म हो चुकी है। कोरोना वायरस जो कि ना मज़हब देख रहा है, ना देश देख रहा है, कुछ नहीं देख रहा, उसके जो उसके हाथ आ रहा है, जो उसकी चपेट में आ रहा है, वो उसका शिकार बन रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी इनको समझ में नहीं आ रहा है अब तक। अब ये मैंने कहा ना, जैसे कि मेरे कुछ सवाल हैं जो बहुत ज़्यादा झूठ उड़ाया जा रहा है हर जगह पर कि तेईस तारीख को तो बता दिया गया था, झूठ बोला, ये वो, बहुत कुछ ऐसा हो रहा है। और जो ये जिनकी मैं बात कर रही हूँ ना, जिक्र कर रही हूँ, ये जो जम, जमात से ताल्लुक़ रखती हैं, इनके भी आंखों पे अभी पट्टी बंधी हुई थी, जो कि मैंने पूरी कोशिश की खोलने की। और आप भी अपने आसपास कीजिए, अगर आपके पास भी इस तरह से आ, कोई भी मैसेज वायरल होकर आता है तो उनको अच्छे से लताड़ लगाइए, उनको डांटिए, उनको समझाइए। उसके बाद भी नहीं समझते हैं तो डीएम से फ़ौरन उनकी शिकायत कीजिए। सब के पास इस वक्त मैं समझती हूँ डीएम के नंबर होने चाहिए। सबसे पहला सवाल कि ये जो तमाशा हो रहा था, ये सब तमाशे हम ये क्यों सुनते हैं कि दिल्ली से ही क्यों शुरू होते हैं? ये लापरवाही, ये इस तरह के, अब लापरवाही कहें या जानबूझ के कहें, बहुत सारे लोग अलग अलग नाम दे रहे हैं इसको। कोई प्रशासन पे डाल रहा है, कोई कह रहा है कि नहीं नहीं प्रशासन की नहीं सरकार की थी जिम्मेदारी, कोई कह रहा है नहीं नहीं सरकार की नहीं पूरी तरह से तब्लीगी जमात की थी, कोई कह रहा है नहीं नहीं तब्लीगी जमात की नहीं थी केंद्र सरकार की थी। सब ये इस तरह से शुरू हो गया है ये अब नाटक नाटक पूरा।
पर ये मैं कहूँगी गुनाह अजीम हुआ है। इसको जो कोई भी कुछ भी कह ले, लापरवाही कहे, जानबूझ कर कहे, कुछ भी कहे, ये गुनाह अजीम है। क्योंकि बहुत सारे लोगों की जान अब पूरे देश में ये लोग जमात के लोग गए हैं और इन्होंने बहुत सारे लोगों की जान को दाव पे लगा दिया और अब छुप कर पत्थरबाजी करके, बदतमीज़ी करके ये इस चीज़ को और बढ़ा रहे हैं ख़तरे को। तो इन्हें समझना होगा कि जहाँ जहाँ छिपे हुए हैं, सामने निकल कर आ जाएँ, सबकी मेहनत पे पानी ना फेरें। इस मुल्क में इस तरह से परेशानी को और ना बढ़ाएँ। और ये दूसरा सवाल, ये तबलीगी जमात का जो मुखिया है, ये सऊदी अरब में जब सारी मक्का मदीना सब बंद हो गया, सारी मस्जिदें बंद हो गई, तवाफ़ बंद हो गया, सब हमने देखा हर जगह, यहाँ हिंदुस्तान में भी, इंडिया में भी, सारे जितने भी मौलाना थे, शहर काजी थे, सबने कहा कि मस्जिदों को नहीं आना है आप लोगों को, घर से नमाज़ अदा कीजिए। हर जगह इस तरह से ऐलान किया जा रहा था। तो ये जो तबलीगी जमात का मुखिया, इसने क्यों अट्ठारह तारीख को भी इस तरह का ही बयान दिया कि नहीं नहीं, मस्जिद में आइए, यहीं पर आइए, यहीं नमाज़ अदा कीजिए। और बहुत कुछ इसके जो भी आपने देखा होगा, सुना होगा, इस तरह का टेप वायरल हुआ है, बहुत कुछ इसमें ये बोल रहा है। डॉक्टर्स की भी हिदायत ना मानने के लिए बोल रहा है ये। तो इसका ज़िम्मेदार कौन है भाई? और देखिए, तुर्की ने भी जुम्मे का इज्तिमा बंद कर दिया। जितनी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, सऊदी अरब हुआ, टर्की हुआ, जहाँ जहाँ भी आप देखिए, सब जगह चीज़ें रुक गई जहाँ की जहाँ थी। लेकिन यहाँ से लगातार ये अपील की जा रही थी कि आप मस्जिदों को आइए, आप इकट्ठे रहिए, ये मोदी की साजिश है, ये मस्जिद बंद करने की साजिश है। तो इसको ये नज़र नहीं आ रहा था कि सारे धार्मिक स्थल बंद कर दिए गए हैं तो ये कैसे साजिश हो गई कि एक मस्जिद को रोक दिया जाएगा? और जहाँ ये निज़ामुद्दीन पूरा ये एरिया के बारे में बात हो रही है, निज़ामुद्दीन साहब की दरगाह जहाँ पे हर मज़हब का इंसान जाता है, वो तक बंद कर दिया गया। उसके बावजूद ये चीज़ें इतनी देर से क्यों हुई? तो ये अपने आप को सबसे ज़्यादा अफजल समझ रहा था। और भी बहुत सवाल हैं। चार महीने से कोरोना वायरस का तमाशा हर जगह चल रहा था। विदेश से लोगों को सुरक्षित, महफूज, पूरा चेकअप करके उनको अपने घर ला के उनको, वो अब सब अपने अपने घरों में हैं, अपने घरों में वो पूरा लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं, उन तक को बुला लिया गया। तब समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन क्यों विदेशों से बुलाया गया जमात के लिए? मलेशिया से जमात में बुला लिया, जहाँ इतने सारे कोरोना पॉजिटिव लोग थे, वहाँ पर भी मिले थे मलेशिया में। और हर कंट्री से जहाँ पे भी कोरोना के केसेस थे, उन सब जगहों से यहाँ पर आके क्यों ये जमात हुई? वीज़ा रूल्स फॉलो नहीं किए, ट्रैवल हिस्ट्री छिपाई क्यों? बहुत कुछ है। तेईस को ही नींद क्यों खुली? जब उससे पहले तेरह, ग्यारह को इसे महामारी डब्ल्यू एच ओ ने घोषित कर दिया था, बारह को गैदरिंग मना की, तेरह को मना किया, धारा एक सौ चवालीस लगाई गई, दो सौ की, पचास की, बीस की, सबकी गैदरिंग एक एक करके मना की जा रही थी, पर ये तेईस का ही इंतज़ार क्यों कर रहे थे? जब तबीयत ख़राब होने लगी, जब खांसने लगे लोग, लोगों को परेशानी होने लगी, जब एक अंदाज़ा हो गया कि अरे ये कुछ अब हमारे हाथ से निकल गया, ये तो अब कुछ गड़बड़ हो गई, तो उसके बाद इनकी नींद जागती है और ये इस तरह से करते हैं। और जबकि एक पुलिस का भी इस तरह से पूरा टेप सामने आया है कि जहाँ पे इनको वार्निंग दी जा रही है कि आप ये सब ख़त्म कीजिए।
अजीत डोभाल साहब को इसमें मदाखलत करनी पड़ी, उसके बावजूद भी चीज़ें लगातार चलती रहीं, मुसलसल चीज़ें होती रहीं। लोगों से अपील की, की जाती रही कि डॉक्टरों की हिदायत मत मानिए, मस्जिदों को आइए, ये मोदी की चाल है। तो एक नफ़रत में आप इतने ज़्यादा अंधे हो गए कि आपने सब कुछ दाव पे लगा दिया लोगों का और अब खुद छिप के बैठ गए। वाह, बहुत अच्छे। पुलिस प्रशासन, डॉक्टर जब आप इनके पास इनके पास जा रहे हैं इनको बचाने के लिए, तो इस पर पथराव कैसे कर रहे हैं? जैसा कि मैंने कहा, मेरा ही कज़िन जो कि दिन रात लगाया, उसे ना खाने की होश ना पीने का होश, और हम जैसे ना जाने देश में कितने सारे लोग हैं, उनके घर से पुलिस प्रशासन में डॉक्टर्स हैं, मेडिकल टीम में हैं, वो सब लगे हुए हैं, तो ये अपने आप को ज़्यादा आला समझ रहे हैं। छिपे क्यों हैं ये लोग? मोबाइल क्यों ऑफ किए हैं? जब इतने सच्चे हैं तो सामने क्यों नहीं आते? पूरे देश में इन्होंने फैला दिया कोरोना को। जो चीज़ वहीं रोकी जा सकती थी उसको पूरे देश में लेके चले गए। और ये जिस मौलाना की बात हो रही है, ये खुद एम्स के एक अच्छे डॉक्टर से अपना इलाज कराते हैं और दूसरों को ये ये हिदायत देते हैं कि डॉक्टर की बात मत मानिए, डॉक्टर के उसमें इलाज नहीं है। कहने में आप इस तरह से बस मस्जिद में आइए, इकट्ठे होइए, इस तरह की ही सारी हिदायतें दी जा रही थी। कोई भी उसमें प्रैक्टिकल बात नहीं की जा रही थी, कोई लॉजिकल बात नहीं की जा रही थी, लेकिन लोगों को बहकाया बरगलाया जा रहा था। और अब जब उन लोगों को ज़रूरत है, जिनको ये छोड़ के भागे हैं, छिपे हैं, खुद को तो बोल दिया कि हाँ मैं सेल्फ आइसोलेट हो गया हूँ, मैं क्वारंटाइन में चला गया हूँ, लेकिन उन लोगों का क्या जिनको आप इकट्ठा किए हुए थे जमात में, वो लोग सारे जो परेशान हाल हो गए, उनको आप कैसे छोड़ के चले गए? जब एक जहाज़ का कैप्टन ही भाग जाए तो क्या होगा उस जहाज़ का? आपको तो उनके साथ खड़ा रहना चाहिए था। बहुत कुछ है। जमात के लोगों ने, जैसा कि मैंने कहा, उन्होंने वीज़ा रूल्स फॉलो नहीं किए, झूठ बोला, ट्रैवल हिस्ट्री छिपाई, और सबसे बड़ी बात, ये लोग टूरिस्ट वीज़ा पर आए। जबकि आपको मैं बता दूं कि केंद्रीय गृह मंत्रालय की गाइडलाइंस हैं साफ कि कोई भी टूरिस्ट वीज़ा पर अगर भारत में आता है तो वो धर्म प्रचार नहीं कर सकता, वो किसी तरह का भी कोई धार्मिक उसमें भाग नहीं लेगा। तो कैसे हिम्मत हुई धर्म प्रचार करने की? उसके लिए तो मिशनरी वीज़ा होता है अलग। तो आपने टूरिस्ट वीज़ा में धर्म प्रचार क्यों किया? आपने क्यों जमात लगाई? बहुत सारे सवाल हैं, इनके लिए सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, तभी इनके होश ठिकाने आएंगे, वरना इनको समझ नहीं आएगा इन्होंने जितना कुछ बिगाड़ किया है और बहुत सारे लोगों को इन्होंने परेशान कर दिया इसके लिए। और एक बड़ा सवाल कि अब ये ख़ुद तो ये मौलाना छिप गए और इन लोगों को ऐसे ही मझधार में छोड़ दिया, वो जिस तरह से भी जिस हाल भी हैं वो लोग, अब उनको प्रशासन देख रहा है, पुलिस देख रहा है, डॉक्टर्स देख रहे हैं, पर जिसको मेन देखना था, जिसने इकट्ठा किया था, वो शख्स क्यों नहीं देख रहा? वो इन लोगों के साथ क्यों नहीं खड़ा है? ऐसे नाजुक वक्त में तो सब तभी अपने की और पराई की पहचान होती है जब आपके ऊपर बुरा वक्त पड़ता है। समझ लीजिए दोस्तों, अच्छे वक्त में सब खड़े हो जाते हैं आपके साथ, सब लोग आ जाएंगे। जब आपका अच्छा वक्त होगा तब आपके साथ सब खड़े होते हैं, लेकिन जब आपके ऊपर बुरा वक्त पड़ रहा है, जब आप परेशानी में हैं, तकलीफ़ में हैं, तब आपके साथ कौन खड़ा है अपना? तब आपके असली में अपने और बुरे की पहचान होती है। अगर अभी भी आपकी आंखें नहीं खुल रही हैं तो आप अपने साथ बहुत बहुत बुरा कर रहे हैं।
सोचना होगा आपको। और ये जो सारे सेक्युलरवादी थे, वो सारे आज कहाँ चले गए हैं, जो अगर किसी और कम्युनिटी के साथ ये ये हो जाता इस तरह से कोई केस, उन्होंने विदेशों से बुला के कोरोना वायरस के मरीज़ों को यहाँ पे ऐसे इकट्ठा किया होता और कोई धार्मिक प्रचार में लगे रहते वो लोग, और वो चीज़ उन्होंने बहुत लेट बताई होती दूसरी कम्युनिटी में कहीं पर भी, किसी भी कम्युनिटी से, तो ये सेक्युलरवादी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये देश में कितनी तबाही मचाते बाहर निकल के। सोचिए आप लोग खुद ये क्या करते। लेकिन इस वक्त सारे खामोश हैं, इक्का दुक्का जो निकल रहे हैं तो वो उनके पक्ष में बात करने के लिए निकल रहे हैं, अदरवाइज़ वो बिल्कुल इस वक्त इंसाफ की बात नहीं कर रहे हैं, हक की बात नहीं कर रहे हैं, लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, बहुत बहका रहे हैं अभी भी, अभी भी वो उस चीज़ को नहीं सुन रहे हैं। और सारा दोष अब हो गया है कि प्रशासन का, पुलिस का, डॉक्टर्स का, शर्म नहीं आ रही है। उन डॉक्टर्स को जो इनको बचा रहे हैं उन पे पत्थरबाजी कर रहे हैं, उन पे थूक रहे हैं। और एक ये देखिए कि आप किसी भी एक नेता के नफ़रत में इतने अंधे हो जाएंगे, क्या आपको ये सिखाया जाता है, आप जमात में ये सिखाते हैं जमात में कि किसी नेता की नफ़रत में इतने अंधे हो जाओ कि कह दो कि वो उसकी साजिश है इसलिए मस्जिद बंद मत करो, और आप अपने साथ साथ सबकी दाव पे जान लगा दो और पूरे मुल्क में वो चीज़ फैला दो, इसका जिम्मेदार कौन? तो ये मुझे अगर कोई सवालों के जवाब दे तो ही यहाँ पे कमेंट करे तरीके से, अदरवाइज़ अगर मुझे उल्टा सीधा कुछ कमेंट किया तो फिर जिनको कमेंट लिखना नहीं आते तो उनसे तो मैं क्या ही कहूँ कि उनसे तो क्या ही बहस की जा सकती है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितने उनको इल्म होगा और कितनी उनकी तालीम होगी। और मेरे घर में तो ऐसा नहीं सिखाया गया भाई कैसे बदतमीज़ इंसान के मुँह लगा जाए। और जैसे कि मैंने कहा कि मेरा ख़ुद का कज़िन वो मेडिकल टीम में है और वो दिन रात जिस तरह से लगा हुआ है, तो हमें भी देख के इस चीज़ की फ़िक्र होती है कि वो इतने करीब होता है और हम सब पूरा देश इस वक्त जब घरों में बैठा है तो इन जैसे लोगों को सल्यूट करना चाहिए, इनको सलाम करना चाहिए कि लोग अपनी जान की परवाह किए बगैर फील्ड में उतरे हुए हैं। पुलिस प्रशासन, डीएम, एसपी, सारा इस तरह से जितना देखिए मेडिकल स्टाफ, सब लोग, सफाई कर्मी, आप उनको उनको आप वो जब आपके घर आएँ आप उनको इज्जत करें। देख रही थी मैं आज सुबह भी हमारे पूरा एरिया में जो लोग आए थे साफ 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 सफाई करने के लिए, किस तरह से वो अपनी ईमानदारी से काम कर रहे हैं और लोग उनको अप्रिशिएट भी कर रहे थे उसके लिए। और आप भी ऐसा करें जिससे उनका हौसला बढ़े, वो हिम्मत ना हारें, क्योंकि आप घर में हैं लेकिन वो इस वक्त आपके लिए उतरे हुए हैं। और ये सवालों के जवाब अगर कोई दे सकता है तो ज़रूर यहाँ पर लिखे, ईमानदारी अपने अंदर लाएं और अपने अंदर के इंसान को जगाएं, किसी की बातों में मत आइए। और ये देखिए बुरे वक्त में जैसा कि मैंने कहा कि तभी इंसान की पहचान होती है कौन आपके साथ है। और जैसे कि हमने देखा ये मौलाना खुद छिप गया और अभी तक ये अरेस्ट नहीं हुआ है, और लेकिन उन लोगों को छोड़ दिया बीच में धार में। और सारे जितने भी शहर काजी थे, मौलाना थे, जितने इस्लामिक स्कॉलर थे, उन्होंने जब कह दिया था कि मस्जिदें बंद हो जाएं, उसके बावजूद ये लगातार यही कहता रहा कि मस्जिदें बंद नहीं होंगी और आप लोग आइए, मस्जिद बंद नहीं करिए, आप आइए, इकट्ठा होइए, जमात लगाइए। ये इस तरह से लोगों को बरकरार रहा।
सोचना होगा आप लोगों को, वरना होता है ना कि हम नफ़रत में इतने अंधे हो जाते हैं कि हमें इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं होता है कि हम किसी और के लिए नहीं, अपने लिए सबसे बुरा कर रहे हैं। और ये कोरोना वायरस, इसको आप बिल्कुल ऐसे मत सोचिए कि आप कुछ लोग, कुछ परसेंट लोग ठीक हो जा रहे हैं। नहीं, आज ही न्यूज़ पे सुना कि जो लोग ठीक हुए थे उनको दोबारा से ये बीमारी ने अपनी चपेट में ले लिया है, वो लोग दोबारा से उसके शिकार हो गए हैं। तो आप इसको बिल्कुल हल्के में मत लीजिए। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये ये गर्मी आएंगी तो ये ठीक हो जाएगा, ये ऐसे नहीं, इस तरह की किसी भी कोई अफवाह फैला रहा है मत जाइए। इस लड़ाई को अगर आपने जीतना है तो अपनी समझदारी से और अपने आसपास के ऐसे अगर कोई भी एक परसेंट भी ऐसा कोई दिख जाए जो इस तरह से झूठ आपके पास भेजे, आपके, आपको इस तरह का कोई मैसेज वायरल करे, फ़ौरन उसकी शिकायत कीजिए। पहले उसे समझाइए, फिर डांटिए और तीसरा आपका कदम होना चाहिए उसकी शिकायत कर दीजिए। ये तरीक़ा होता है। मैं भी ऐसा ही किया, मैंने भी, और खैर मेरे तो पहले समझाया नहीं समझ आई, डांटा तब समझ आ गई थी उन्हें। लेकिन आपको ऐसा करना होगा ज़रूर। आप आंखें नहीं खोलेंगे तो आंखें बंद करे बैठे रहेंगे ये लोग, इसलिए बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को समझना। और अब जैसा कि मैंने कहा कि अगर कोई डॉक्टर की टीम आती है, प्रशासन, पुलिस आपकी मदद करने के लिए आता है, उन्हें सहयोग कीजिए, उनका साथ दीजिए। कोरोना वायरस ये किसी मज़हब को नहीं देखता, किसी देश को नहीं देखता, जो भी इसके सामने आ रहा है उसको अपना शिकार बना रहा है। इसका सिर्फ एक इलाज है समझदारी, और इस चेन को तोड़ना है। ये जो ट्रांसमिशन का चेन है इसको तोड़ना है बस। लेकिन अब तब्लीग़ी जमात वालों ने जो गलती कर दी है, जो इन्होंने इसको पूरे में फैला दिया, पूरे देश में हर राज्य में काफ़ी सारे केसेस सामने आए, जहाँ जहाँ ये छिपे हुए हैं, तो उनसे भी कहिए कि अगर आपके आसपास भी ऐसा कोई केस हो तो आप चाहे उन्हें मत कहिए कि आप सामने आ जाइए, आप पुलिस के पास या डॉक्टर के पास आ जाइए, नहीं, आप खामोशी से जाके उनकी शिकायत कर दीजिए, नंबर आप सबके पास हैं। तो अपना और अपने इस प्यारे मुल्क का ख्याल रखें और उनका ख़ास ख्याल रखें जिनका इस वक्त कोई ख्याल नहीं रख पा रहा है। और ज़रूरी नहीं है मदद बहुत दिखा के की जाए, फ़ोटो खिंचवाएं, वायरल करें फ़ोटो, नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है। मदद वो बहुत अच्छी होती है जो बहुत खामोशी से की जाती है। तो आप अपने आसपास मदद कीजिए, सबकी मदद कीजिए जितना हो सकता है, आपको जितना मयस्सर है तो उस उसे आप मदद करें। और दूसरा ये कि कहते हैं, मेरे नाना हमेशा कहते हैं जान है तो जहान है, तो इस चीज़ को समझें, इस चीज़ के मायने को समझें। वो हमेशा कहते हैं कि जब अगर आप ठीक हैं तो आप अपने पूरे परिवार को, अपनी फैमिली को अच्छे से लेके चलोगे। क्यों? क्योंकि आप ठीक हो। लेकिन जब आप ही नहीं रहोगे, आपकी ही जान नहीं है, तो फिर क्या होगा आपके परिवार का, आपकी फैमिली का? तो इस चीज़ चीज़ को समझें। और सबसे निवेदन है, घर में रहें, किसी की बातों में ना आएँ, किसी से मुतासिर ना हो। कोई भी अगर आपको नेगेटिव मैसेज करता है, कुछ भी ऐसा है तो शिकायत कर दें, किसी की बातों में ना आएँ। बस जितना हो सकता है इस लड़ाई को तभी जीत सकते हैं जब आप अपनी समझदारी से काम लें, नहीं तो चीज़ें बिखर जाएंगी, ख़राब हो जाएंगी और आपको उसका बहुत बड़ा खामियाजा आपको ख़ुद को भुगतना पड़ेगा। मैंने कहा ना, इस वक्त लड़ाई वही जीतेगा जो अपने अपने घरों में सेफ़ है, जो अपने घरों में जिसने बंद कर लिया है, जो बिल्कुल किसी से इस वक्त मिलना जुलना सब ख़त्म कर दिया है जिन्होंने, और जो इस चीज़ को इस इस वक्त की नज़ाकत को समझ रहे हैं, वो लोग लड़ाई जीतेंगे। और जैसे मैंने अपने कज़िन का बताया, और ऐसे बहुत सारे इस देश में हैं जो अपनी जान की परवाह किए बगैर फील्ड में उतर के काम कर रहे हैं, उनके लिए दुआ करते रहिए, उनका हौसला बढ़ाते रहिए। अपना और अपने इस प्यारे मुल्क का ख्याल रखें। और अगर कोई ऐसा जानवर आपको दिख जाता है आपके आसपास जो कि इंसानों पर ही डिपेंड होते हैं, तो उनको ज़रूर कुछ भी घर में हो तो दे दें खाने को। इस चीज़ का भी ज़रा ख्याल रखें, क्योंकि बहुत देखते हैं हम कुत्ते, बिल्ली, बहुत सारे ऐसे जानवर होते हैं जो इंसानों पे डिपेंड होते हैं। तो आप सोचिए, कहाँ तो अभी हालात ऐसे हैं कि सोच रहे हैं कि सब लोग आपस में कि ये कब वक्त ये गुजरेगा, पर अपने ऊपर इतना भरोसा रखिए कि ये वक्त गुजर जाएगा। और इस तरह के कोई भी केस हो तो ज़रूर अपने आसपास पुलिस प्रशासन में उसकी शिकायत करें। अपना और अपने प्यार का ख्याल रखें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.